नमस्कार साथियों, जय उत्तराखंड। आज स्वरोजगार की अगली कड़ी में मेरे हाथ में आपको दिखाई दे रहा होगा एक मोल। मोल ही कहते हैं साहब इसको। ये जो मोल है, ये बेसिकली अभी छोटा है, अभी कच्चा है। जब ये पक जाता है तो ये बहुत ज्यादा काला हो जाता है। तो इसके बारे में आप देखिए, ये मोल का पेड़ हमारे जोशी जी के घर के बगल में लगा हुआ है। आप देखिए कितने आगे आगे दिखाइएगा इनको, कितने लगभग ये पेड़ जो है ये हो रखा है मोल से। और इसका सबसे बढ़िया फायदा, ये इम्यून सिस्टम को बहुत बढ़िया बनाता है। कई सारी आयुर्वेदिक और औषधियों में ये काम आता है, क्योंकि ये भी एक जंगली वनस्पति है। और इसका पेट साफ करना, न्यूरोलॉजिकल सिस्टम्स को मेंटेन करना, तो ये भी एक हमारे स्वरोजगार में बहुत बड़ा साधक हो सकता है। तो इसी तरह की जो हमारी उत्तराखंड ने जो हमें नेमतें बरसी हैं, आप देखिए पेड़ दिखाइएगा आप कितना लगा हुआ है इस पेड़ पे। अब ये पकेगा, ये काले रंग का हो जाएगा, जैसे मुझे यहाँ पर अवस्थी जी ने, जोशी जी ने और जुयाल जी ने बताया, ये बहुत काला हो जाता है, पर ये बहुत टेस्टी होता है, पेट को बहुत अच्छा साफ करता है। तो मैं समझता हूं कि अगर हम इसको भी एक स्वरोजगार की कड़ी में जोड़ते हुए इसका भी उत्पादन अपने उत्तराखंड में करें, तो ये भी हमारे लिए बहुत ज्यादा पैसे को फलीभूत करने वाला हो सकता है। इसी के साथ इतने गुणों के साथ उत्तराखंड की इस धरती को मैं नमन करता हूं और जय हिंद, जय उत्तराखंड, जय भारत।